Very good morning friends, YMW solution के इस ऑफिशियली Youtube चैनल पे मैं आपका वेलकम करता हूं। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप Saw mill इंडस्ट्री का कैसे सेटअप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, Saw mill जिसको हम लोग आरा मशीन हिंदी में बोलते हैं, आरा मशीन का आप इंडस्ट्री कैसे सेटअप कर सकते हैं मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आपको उसके लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, प्लस आप उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है, उसके लिए कितना वर्किंग कैपिटल लगेगा, प्लस आपको कितना प्रॉफिट होगा, कितने number of man power requirement होंगे, मशीनरी की क्या कीमत होगी, वो सारे डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और आप ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं आरा मशीन के लाइसेंस को लेने के लिए, मैं टोटल चीज़ इस वीडियो में बताऊंगा। प्लस मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि मैं आज इस वीडियो में आपको लाइव दिखाऊंगा कि अगर आप यूपी लोकेशन से है, यानी उत्तर प्रदेश से अगर आप बिलोंग करते हैं, तो अगर आपको उत्तर प्रदेश में अगर ओपन करना है किसी भी ज़िले में, तो आप उसके लिए ऑनलाइन लाइसेंस को कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, मैं आपको टोटल इस वीडियो में लाइव दिखाऊंगा। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि 1996 के बाद में एक भी न्यू लाइसेंस ग्रांट नहीं हुआ है आरा मशीन का। 1996 से पहले तो बहुत सारे लाइसेंस ग्रांट हुए थे, पर 1996 के बाद एक भी लाइसेंस ग्रांट नहीं हुआ है। उसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न है। वो रीज़न क्या है फ्रेंड्स कि गोदावर्मन ने क्या किया था कि सुप्रीम कोर्ट में एक भूमि उपयोग परिवर्तन के लिए एक याचिका फाइल किया था, जिसके अंतर्गत में उन्होंने ये भी बताया था कि जो भी नंबर ऑफ ट्रीज है बहुत ज़्यादा ही काटे जा रहे हैं वो आरा मशीन के लिए। तो उसके बाद क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को बहुत ही गौर से देखा। उसके बाद सभी राज्यों को एक अध्यादेश जारी किया जिसमें उन्होंने लिखा कि आप सभी स्टेट को एक आपको रिपोर्ट देना पड़ेगा कि स्टेट में number of production of tree per year कितना हो रहा है, plus number of Aara machine कितने हैं आपके स्टेट में। ये सारे रिपोर्ट जो है हर एक स्टेट को सबमिट करना था। जब सभी राज्यों ने अपना रिपोर्ट सबमिट किया तो उसमें सुप्रीम कोर्ट ने पाया कि नंबर ऑफ जो आरा मशीन है वो बहुत ही ज़्यादा है number of production of tree per year के हिसाब से। तो उसके बाद क्या हुआ कि न्यू लाइसेंस जितने भी ग्रांट होने वाले थे उसको रोक दिया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और उसके बाद कोई भी नया लाइसेंस ग्रांट नहीं किया गया। उसके बाद 2015 में केंद्र सरकार की तरफ से एक अनाउंसमेंट आया जिसमें स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के बाद कहा गया था। तो उसमें क्या हुआ कि Wood based industry भी जो भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के अंतर्गत ही आ रहा था, तो उसमें एक क्वेश्चन राइज हुआ कैबिनेट में कि अगर हम लोग आरा मशीन को अगर बढ़ावा नहीं देंगे तो आप Wood based industry कैसे आप ओपन कर सकते हैं, क्योंकि नंबर ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है डे बाय डे इंक्रीज कर रहा था, जिसके लिए आप लोग खुद समझ सकते हैं कि अगर इंटीरियर अगर करवाना है घर का या किसी को इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है अगर इंटीरियर का, तो उसके लिए वुड का उपयोग करना बहुत ही ज़रूरी है। बिना वुड के आप कोई भी फर्नीचर नहीं बना सकते हैं। उसके बाद केंद्र सरकार ने क्या किया कि उन्होंने बताया कि 12 इंच का जो आरा मशीन है उसको उन्होंने बोला कि मैं 12 इंच का जो आरा मशीन है उसके लिए मैं आपको लाइसेंस ग्रांट करूंगा, उससे ज़्यादा का मैं लाइसेंस ग्रांट नहीं करूंगा। तो 12 इंच का जो आरा मशीन है उसको भी जो है लघु उद्योग में रखा गया है। बहुत ही अच्छी बात है।
क्योंकि आप इसके अंतर्गत में आपको लोन भी मिल जाएंगे, बहुत सारे आपको लघु उद्योग के रिलेटेड आप बहुत सारा लोन की फैसिलिटी है, उसके तहत में आप लोन की सुविधा आपको उपलब्ध हो जाएगी। तो ये इंडस्ट्री सेटअप करने के लिए अब आप लोगों के लिए बहुत ही आसान हो चुका है। 12 इंच का जो भी आप आरा मशीन सेटअप करेंगे उसका जो कॉस्टिंग है वो बहुत ही कम आएगा। उसके लिए जितने भी मशीनरी है, प्लस आपको जितने भी मोटर लगते थे, प्लस आपको डीजी सेट लगता था, तो वो सब कहीं ना कहीं आपका जो उसका पावर रेटिंग है वो कहीं ना कहीं घट के थोड़ा कम हो गया है, उसके उसका कहीं ना कहीं पावर आपको कम ही कंजप्शन होगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि ये जो मैं आरा मशीन के बारे में आज आपको बताने वाला हूं कि आप इसका ऑनलाइन लाइसेंस के लिए कैसे अप्लाई करेंगे, मैं आज सिर्फ यूपी लोकेशन के लिए बताऊंगा। अगर आपको कोई भी स्टेट में अगर ओपन करना है तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे, मैं आपको वहां बताऊंगा कि अगर आपको कोई भी अदर स्टेट के लिए ओपन करना है आरा मशीन, लाइक आपको एमपी के लिए करना है या महाराष्ट्र के लिए करना है या आसाम के लिए करना है या उड़ीसा के लिए करना है, तो आप उसके लिए कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, मैं उसका आपको लिंक दे दूंगा। प्लस अगर जरूरत पड़े तो मैं उसके लिए आपको सेपरेट वीडियो बना दूंगा। फ्रेंड्स ये वीडियो थोड़ा लंबा जाने वाला है, मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं थोड़ा थोड़ा बता के इस वीडियो को मैं कंप्लीट कर दूं। मैं चाहता हूं कि इस वीडियो के अंतर्गत में मैं आपको सारी जानकारी दूं कि आप आरा मशीन को कैसे सेटअप कर सकते हैं, उसके लिए आप लाइसेंस कैसे ले सकते हैं। तो इसलिए फ्रेंड्स आप इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखेंगे ताकि आपको इस वीडियो की पूरी जानकारी मिले। प्लस मैं आपको इस वीडियो में पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और आप मेरे इस वीडियो पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। फ्रेंड्स बहुत लोग क्या होता है कि लाइक करना भूल जाते हैं, वीडियो कंप्लीट देख लेते हैं, उससे कहीं ना कहीं हम लोग मोटिवेट नहीं हो पाते हैं। कहीं ना कहीं मैं चाहता हूं कि फ्रेंड्स आप लोग लाइक करें, हम लोगों का उत्साह भी इसी तरह हमेशा बरकरार रहे और मैं आपके लिए न्यू न्यू टॉपिक पे एक अच्छा वीडियो मैं डेली लेके आते रहूँ। फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Like a Hellcat.
फ्रेंड्स अगर आप आरा मशीन का इंडस्ट्री सेटअप करने जा रहे हैं तो आपके लिए ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कि आप जिस लोकेशन में ओपन करने जा रहे हैं या आप किसी भी राज्य में ओपन करने जा रहे हैं तो आपको उस राज्य का जो गाइडलाइन है आरा मशीन ओपन करने का, आपको उसको फॉलो करना पड़ेगा। जैसे मैं आपको बताता हूं कि अगर मैं उत्तर प्रदेश के किसी एक राज्य में ओपन करने जा रहा हूं, मुझको उत्तर प्रदेश स्टेट का जो भी गाइडलाइन होगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का आरा मशीन ओपन करने का, मुझे वो गाइडलाइन फॉलो करना पड़ेगा। अभी क्या है, जो गाइडलाइन है मोस्टली सभी स्टेट का कॉमन है, क्योंकि आपको जो है मंथली रिटर्न आपको फाइल करना पड़ेगा, प्लस आपका मंथली कितना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, प्लस आपका स्टॉक यार्ड कितना है, वो सभी जानकारी जो है आपको फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को देनी पड़ेगी। जैसा कि पहले होता था कि पहले अवैध ही पेड़ काट दिए जाते थे जंगल से और उस उस लकड़ी को जो है आरा मशीन में स्टॉक यार्ड में रख दिए जाते थे। तो अब ऐसा नहीं है, आपको कितना पेड़ काटना है वो भी आपको इन्फॉर्मेशन जो है वन विभाग को देना पड़ेगा और कितना आपका स्टॉक में कितना आपके पास में लॉग रखा हुआ है वो भी, उसका भी जानकारी जो है आपको फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को देना पड़ेगा। इससे क्या हुआ, कहीं ना कहीं पारदर्शी जो है, ट्रांसपेरेंसी जो है गवर्नमेंट और जो भी आरा मशीन जो इंडस्ट्री में, वो कहीं ना कहीं ट्रांसपेरेंसी रहेगी, जिसके कारण आप अवैध कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। अगर आप अवैध काम करते हुए पकड़े गए, यानी आप इलीगल काम करते हुए पकड़े गए, तो आपको तुरंत एक वायलेशन नोटिस आएगा, जिसके तहत में लिखा भी रहेगा कि आपका लाइसेंस जो है तीस दिनों के अंदर रद्द कर दिया जाएगा अगर आपका जवाब सेटिस्फैक्ट्री नहीं निकला तो।
तो इसलिए मैं आपको बता दूं कि फॉर्म टेन आएगा जिसमें आपको पूरी स्टॉक की जानकारी देनी पड़ेगी, प्लस आपको मंथली रिटर्न आपको फाइल करना पड़ेगा फॉर्म सिक्स में, जिसमें आपको पूरी जानकारी देनी पड़ेगी कि आपका कितना सेल हुआ, कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ और कितना आपके पास में स्टॉक है और कितना आपने लकड़ी इस बार बाहर से प्रोक्योर किया है। तो ये सारी जानकारी आपको उसमें देनी पड़ेगी। फ्रेंड्स, अगर आप ये सब गाइडलाइन फॉलो करने के लिए तैयार हैं तो मैं आपको आगे का प्रोसीजर बताऊंगा कि आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, प्लस आपको क्या कौन कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है, प्लस आपका वर्किंग कैपिटल कितना लगेगा, आपको नंबर ऑफ मेन पावर कितने लगेंगे। तो, तो चलिए फ्रेंड्स, मैं पहले आपको बताता हूँ कि आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा अगर आप आरा मशीन का इंडस्ट्री सेटअप करने जा रहे हैं तो। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लेके आया हूँ सौ मिल इंडस्ट्री का। आप देख रहे हैं पहला जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एप्लीकेंट का जो एज है वो अठारह साल कंप्लीट होना चाहिए। प्लस मैं आपको बता दूं, आप देख रहे हैं यहाँ मेंशन किया हुआ है कि all category of wood based industry with propose investment of up to one crore should have net worth of not less than one fourth of the propose investment. देखिए यहाँ पे क्या बोला गया, आपकी खुद की जितनी भी प्रॉपर्टी होगी, अगर आपका जो भी प्रपोजल होगा, जैसे सपोज मैं मानता हूँ कि फिफ्टी लैक्स का हुआ या पच्चीस लाख का हुआ, तो आपका खुद का जो नेट वर्थ है वो आपका जो भी इन्वेस्टमेंट है उसका वन फोर्थ होना चाहिए। सपोज मैं एग्जांपल लेके बताता हूँ कि अगर आप वुड बेस्ड इंडस्ट्री अगर ओपन करना चाह रहे हैं तो आपने उसका प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाया होगा, सपोज वो एक करोड़ का है, तो आपके पास में नेट वर्थ जो भी आपका प्रॉपर्टी है वो खुद का जो आपका जो नेट वर्थ होगा वो आपका पच्चीस लाख का होना चाहिए। अगर मोर देन अगर वन करोड़ का होगा तो यहाँ लिखा हुआ साहब में कि not less than one third of the propose investment. ठीक है, अगर आपने वुड बेस्ड इंडस्ट्री का जो भी प्रपोजल बनाया होगा, अगर उसका कॉस्टिंग अगर वन करोड़ के ऊपर जाता है तो डेफिनेटली आपका जो नेट वर्थ है वो वन थर्ड होना चाहिए प्रपोज इन्वेस्टमेंट का। तो ये था आपका दूसरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। फिर मैं आपको बताता हूँ कि नीचे थर्ड का क्या है। आप देख रहे हैं कौन कौन से लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं, ये पहले जानना बहुत ही ज़रूरी है। आप जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पहला जो है इंडिविजुअल, आपका प्रोप्राइटरशिप फर्म है वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकता है, प्लस सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म है, पार्टनरशिप फर्म है, एओपी फर्म है, एच यू एफ है, हिंदू अनडिवाइडेड फर्म बोलते हैं इसको, प्राइवेट लिमिटेड है, पब्लिक लिमिटेड भी है। यहाँ कोई भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट भी कर सकती है और एल एल पी फर्म भी कर सकती है। प्लस मैं आपको बताता हूँ कि चौथा नंबर में क्या मेंशन किया हुआ है। आप देख रहे हैं यहाँ चौथा नंबर में मेंशन किया हुआ है कि वुड बेस्ड इंडस्ट्री जो है shall be allowed to operate beyond ten kilometre of the aerial distance from boundary of nearest notified forest और protected area excluding road side, railway side, canal side plantation. मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको एक कैडेस्ट्रल मैप बनाना होगा जो कि आपको फॉरेस्ट रेंजर से अप्रूव कराना पड़ेगा। उसमें सब चीज़ मेंशन रहेगा, आपका उसमें स्टेट बाउंड्री मेंशन रहना चाहिए, प्लस आपका कितना फॉरेस्ट है, रिजर्व फॉरेस्ट कितना था, अनरिजर्व फॉरेस्ट कितना है, प्लस प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट कितना है, ये सभी जानकारी जो है उस कैडेस्ट्रल मैप में देनी होगी और उस कैडेस्ट्रल मैप को आपको अप्रूव करवाना पड़ेगा रेंजर फॉरेस्ट से। अगर आपका वो रेंजर फॉरेस्ट अगर अप्रूव नहीं करता है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। फिर चलते हैं पाँचवें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तरफ में। यहाँ पे देखिए आप क्या मेंशन किया हुआ है। यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि each applicant has to give an undertaking in the applicant form that he or she will comply with all laws rules as direction issue by Uttar Pradesh.
जैसा कि मैंने अभी जस्ट आपको बताया कि अगर आप किसी भी स्टेट में ओपन करने जा रहे हैं तो आपको उस स्टेट का गाइडलाइन प्लस लॉ और रूल आपको फॉलो करना पड़ेगा। सेम चीज़ आपको यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, तो इसी के बिहाफ में एप्लीकेंट को एक अंडरटेकिंग देना पड़ेगा। फिर आप देख रहे हैं क्या लिखा हुआ कि water and electricity should be available at the site area. पानी और बिजली की व्यवस्था होनी बहुत ही ज़रूरी है जहाँ पे भी आप आरा मशीन ओपन करने जा रहे हैं। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि आपको कौन कौन सी डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि ये जितनी सारी डॉक्यूमेंट यहाँ जो मेंशन किए हुए हैं ये आपको जो भी फॉर्म के लास्ट जो पेज है उसमें आपको एज ए अटैचमेंट आपको अपलोड करना पड़ेगा। अगर इसमें से कोई भी अगर डॉक्यूमेंट आपका नहीं है तो आप उस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते और फाइनली सबमिट भी नहीं कर सकते हैं। जितने भी सारे अटैचमेंट है वो मैंडेटरी फील्ड है और आपको फिल करना ही है। आप ओपन करना चाह रहे हैं आरा मशीन तो पहले आप ये सारी जितनी डॉक्यूमेंट है वो पहले अरेंज कर लें, देन जाके आप अप्लाई करें। आप देख रहे हैं पहला जो डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है पहला क्या है कि रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए ऑनर का, अब प्लस दूसरा जो है आधार कार्ड चाहिए ऑनर का, तीसरा जो है आपको एड्रेस प्रूफ चाहिए। फोर्थ नंबर में जैसा कि आप देख रहे हैं कि ऑडिट बैलेंस चाहिए आपका लास्ट थ्री इयर्स का, देन आपको लास्ट थ्री ईयर का आपका खुद का आईटीआर भी देना होगा। अगर आपका प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो आपको कंपनी का आईटीआर देना पड़ेगा। और उसके बाद आप देख रहे हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ कि net worth notary certified copy, आपको नोटरी से सर्टिफाइड कॉपी देना पड़ेगा आपका नेट वर्थ का। फिर आप देख रहे हैं सातवां नंबर में क्या बोला है कि सॉल्वेंसी सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा बैंक की तरफ से। फिर आप आठवां नंबर देखें कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ कि affidavit of owner of land if land taken on lease. अगर आप जहाँ पे आरा मशीन ओपन करने जा रहे हैं, अगर वो लैंड जो है अगर आपने लीज पे लिया है तो आपको एफिडेविट देना पड़ेगा ऑनर का। देन जाके अगर आपका खुद का लैंड है, आपका खुद का लैंड परचेस किया हुआ है तो आपको उसका सेल डीड देना पड़ेगा। फिर आपको एक फाइनली दस नंबर में मांगा कि खसरा या खतियान का आपको कॉपी चाहिए, जो भी प्रपोज जहाँ पे भी आप आरा मशीन बिठाने जा रहे हैं जिस लैंड पे। देन जाके आपको एक इलेवन नंबर में आपको एक नक्शा लगेगा जिसको विजुअल मैप बोलते हैं, जिसको हम लोग की प्लान भी बोलते हैं, तो ये आप अटैच करना पड़ेगा। देन आप बारह नंबर में देखें कि एक, एक आपको अप्रूवल कॉपी लगेगी फाइव किलोमीटर कैडेस्ट्रल मैप का ऑफ द साइट एरिया. आपको मैंने जस्ट अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था जिसको आपको रेंजर फॉरेस्ट से अप्रूव कराना पड़ेगा, वो फाइव किलोमीटर का आपको कैडेस्ट्रल मैप आपको इस साथ में सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में देना पड़ेगा। देन आपको एक कॉपी ऑफ एनओसी देना पड़ेगा जो कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से आपका वो इशू होना चाहिए। देन यहाँ पे आप देख रहे हैं कि attach copy of certified municipal corporation industrial area if propose place of establishment falls in industrial area. अगर आपका जो भी प्रपोज जहाँ पे भी आप आरा मशीन अगर आप बैठाने जा रहे हैं, अगर वो इंडस्ट्रियल एरिया में अगर आता है तो आपको एक सर्टिफिकेट देना पड़ेगा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की तरफ से या इंडस्ट्रियल एरिया की तरफ से। अगर आपका जो भी प्रपोज एरिया है इंडस्ट्रियल एस्टेट में नहीं आता है या म्युनिसिपल एरिया में नहीं आता है तो आपको एक डिक्लेरेशन साइन करके देना पड़ेगा उसके बिहाफ में। तो ये आपका फोर्टीन नंबर हुआ। फिर फाइनली जो है फिफ्टीन नंबर क्या है, आपको एक जीपीएस लोकेशन आपको देना पड़ेगा कि आपका साइट एरिया का जीपीएस लोकेशन क्या है। दस रुपये के स्टैम्प पेपर पर आपको वन अपराध से लंबित ना होने की स्थिति में एक शपथ पत्र आपको देना पड़ेगा। फिर आप देख रहे हैं यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि सौ रुपये के स्टैम्प पेपर पर वन विभाग के नियमों का आप नियमों और विनियमों से सहमति की स्थिति में एक शपथ पत्र आपको सबमिट करना पड़ेगा। देन हम लोग देखेंगे कि आपको type of category of licence क्या होता है।
कैटेगरी ऑफ लाइसेंस में हम लोग जैसा देखेंगे कि पहला जो है आप देख रहे हैं सौ मिल लिखा हुआ है, जिसको हम लोग आरा मशीन भी बोलते हैं। उसके बाद आपको देख रहे हैं वेनरी मिल दिया हुआ है। फिर आप देख रहे हैं थर्ड नंबर जो यूनिट है प्लाईवुड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। एक फोर्थ नंबर में एमडीएफ है एंड एचडीएफ है। फिफ्थ नंबर में वेनरी एंड प्लाईवुड का यूनिट का है। सिक्स नंबर में स्टैंड एलोन चीपर का है। सेवेंथ में पर्टिकुलर्स बोर्ड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। फिर आप देख रहे हैं M D F, H D F plus particle boards unit है। तो ये सारी जो है कैटेगरी के लाइसेंस है, आठ तरह के कैटेगरी लाइसेंस है अगर आप Wood based industry से रिलेटेड अगर आप प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं तो। ये जो है मैंने एक प्रोसेसिंग बताया है कि आपका फॉरेस्ट से कैसे आपका लॉग आता है, फिर उसको हम लोग डिबार्किंग कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ यहाँ प्रोसेस मेंशन किए हुए हैं। तो ये उतना इंपॉर्टेंस नहीं है जो मैं आपको इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूँ। जैसे कि अब हम लोग चलेंगे कि आपको पता होना चाहिए कि कितने तरह के Saw mill होते हैं, कितने तरह के आरा मशीन होते हैं। जो मेनली होता है फ्रेंड्स वो दो तरह के आरा मशीन होते हैं, ये तो एक स्टेशनरी सौ मिल होते हैं और दूसरा जो है पोर्टेबल सो मिल होते हैं। पोर्टेबल में क्या होता है कि आप वो मशीन को कहीं पे भी लेके जा सकते हैं। अगर आपको यहाँ से टेन किलोमीटर पे अगर आपको लेके जाना है, वहाँ आप इस पोर्टेबल सो मिल को आप वहाँ तक लेके जा सकते हैं और वहीं पे आप उसका काम कर सकते हैं। तो आप पर स्टेशनरी के केस में ऐसा कुछ नहीं होगा। स्टेशनरी में जहाँ पे आपने अगर वहाँ जहाँ पे आपने अगर सेटअप किया है तो आपको वहीं पे लेके जाना पड़ेगा, वही आपका साइट एरिया होगा। तो उसके अब टाइप देखते हैं कि स्टेशनरी के टाइप कितने हैं। स्टेशनरी सो मिल के जो टाइप है वो लार्ज बैंड सो है और एक सर्कुलर सो है। आपने देखा होगा एक सर्कुलर वे में एक होता है जिसका जिसको हम लोग बोलते हैं सो ब्लेड बोलते हैं। तो अगर सो ब्लेड अगर सर्कुलर रहा तो उसको सर्कुलर सो मिल बोलेंगे। लार्ज बैंड सो होगा तो आप सर्कुलर में ही देखेंगे बहुत ही बड़ा एक सर्कुलर सो होता है, उसी को हम लोग लार्ज बैंड सो बोलते हैं। देन हम लोग पोर्टेबल में देखेंगे, पोर्टेबल में क्या होता है, चेन सो मिल होता है, एक स्विंग ब्लेड सो मिल होता है, एक फाइनली जो है थर्ड नंबर बैंड मिल होता है। ये मैंने आपके जानकारी के लिए बता दिया, ऐसा ये प्रोजेक्ट में इंपॉर्टेंट नहीं है। आप इसके बाद देखेंगे कि यहाँ पे क्या मैंने मेंशन किया है टाइप ऑफ सो मशीन। देखिए दो तरह के ही मेनली टाइप होते हैं, एक तो जो होता है हॉरिजॉन्टल बैंड सो होता है, एक वर्टिकल बैंड सो होता है। आप जनरली अभी जितना भी देखे होंगे वर्टिकल बैंड सो में लोग काम करते हैं। ये मैंने जो आपको दिखाया है ये बारह इंच का आरा मशीन का ये साइज़ है। आपको मेनली यही आरा मशीन आपको अपने जो भी प्रोजेक्ट में आपको सेटअप करना है। आप ये देख रहे हैं एक हॉरिजॉन्टल है जिसका मैंने फिगर यहाँ पे लगाया है। देखिए एक हॉरिजॉन्टल बैंड सो है, ये हॉरिजॉन्टल में है। आप देख रहे हैं ये दो व्हील लगा हुआ है, इसमें एक आरा यहाँ लगा हुआ है, इसके थ्रू ये लॉग को ये काटेगा इसको। तो इसमें फाइनली क्या होता है कि हम लोग लॉग को डायरेक्टली कन्वर्ट करते हैं प्लैंक में, तो यही प्रोसेस इसमें कंटिन्यूस चलते रहता है। फिर आप देखें वर्टिकल बैंड सो है, वर्टिकल बैंड सो में क्या होता है कि ये जो व्हील है जो आपका वर्टिकली लगा रहेगा और ये जो व्हील में है आरा लगा रहेगा, आपका इस टूल पोस्ट पे जो है आपका जो लॉग रखा रहेगा और उसके बाद यहाँ से आगे की प्रोसेस की ओर जाएगा। अब हम लोग देखेंगे कि आपका प्लांट का लेआउट कैसा होगा। जैसे आप जनरली देखते होंगे कि आरा मशीन का जो है तीन तरह के लेआउट होते हैं। प्लांट लेआउट में मैंने पहला जो बताया है वो एल शेप लेआउट बताया है। आप देख रहे हैं मैंने यहाँ फिगर मेंशन किया हुआ है जिसमें आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एल शेप में एक आरा मशीन का इंडस्ट्री सेटअप किया हुआ है। आप देख लें यहाँ पे ऐसे एक यहाँ से वर्टिकल आया हुआ है, फिर यहाँ से हॉरिजॉन्टल आया हुआ है। ये, इसको हम लोग L shape Aara machine industry setup बोलते हैं। दूसरा जो है मैंने आई शेप में लेआउट दिखाया है। जितने भी पुराने आरा मशीन हैं वो आपको आई शेप के लेआउट के हिसाब से आपको देखने को मिलेंगे।
प्लस थर्ड नंबर हम लोग देखेंगे, थर्ड नंबर में कौन सा है। थर्ड नंबर में जो है वो टी शेप लेआउट है। आपको टी शेप लेआउट जो है बहुत ही कम मिलेंगे देखने को, बट आपको आप जब भी जाओगे साउदर्न साइड में, अगर जैसे केरला हुआ, साउथ साइड में मोस्टली जहाँ जाएंगे आपको टी शेप में ही लेआउट मिलेगा प्लांट का, जो भी आरा मशीन का है। फिर हम लोग देखते हैं कि जो Saw mill है उसका जो प्रोसेस चार्ट कैसा होता है। चलिए हम लोग देखते हैं प्रोसेस चार्ट कैसा होता है। जैसा कि मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है, आप देख लें the saw mill process from the forest to sawn wood product, कैसे आप फाइनली उसको कन्वर्ट करते हैं। देख रहे हैं यहाँ पर लॉग है, लॉग जो है आपको फाइनली यहाँ सॉर्टिंग होता है लॉग का। लॉग का फिर सॉर्टिंग होने के बाद डी बार्किंग के लिए जाता है। यहाँ पे क्या होता है कि जो ऊपर के लेयर है उसको हटाया जाता है यहाँ पे, देन आप उसको देन क्या होता है उसके बाद वो जाता है वहाँ प्लैंक कन्वर्ट होने के लिए। जब प्लैंक कन्वर्ट होता है तो प्लैंक कन्वर्ट होने के बाद वो सोइंग में जाता है। सोइंग होने के बाद फाइनली जो है वहाँ पर स्टॉक तैयार होता है। स्टॉक तैयार होने के बाद क्या होता है कि अगर उसमें जितने भी पर्टिकुलर जो भी हमको साइज का अगर उसको कटिंग करना है तो हम लोग उसको पर्टिकुलर साइज में कटिंग करते हैं। फिर देन जाके हम लोग ड्राइंग के लिए एक स्टॉक यार्ड बनाते हैं जहाँ पे हम लोग उसको इन्वेंट एज ए इन्वेंट्री रखते हैं उसको। देन जाके हम लोग उसको सप्लाई के लिए बाहर भेजते हैं। आप देख रहे हैं जैसा मैंने लेआउट तैयार किया है, आप एक बार देख लेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे कॉस्ट एनालिसिस जो है आरा मशीन का क्या होना चाहिए। जैसा कि मैं आपको बताया था कि 12 इंच Saw mill का ही अभी परमिशन दिया जाएगा आपको, 12 इंच का आरा मशीन का ही परमिशन आपको दिया जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि वर्किंग कैपिटल जो है आपके पास में 5 लाख होना चाहिए। और मशीनरी की बात करें तो मशीनरी में क्या है कि वो आप पे डिपेंड करता है आप कौन सा मशीनरी सेटअप करना चाहते हैं अपने मिल में। जैसे कि वर्टिकल बैंड सो अभी जस्ट मैंने आपको दिखाया, हॉरिजॉन्टल बैंड सो मैंने आपको दिखाया। तो अगर इसको अगर आप सेटअप करना चाहते हैं, जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पर एक रेट लिख के मैंने बताया है कि अगर आपका वर्टिकल बैंड Saw mill अगर आप सेटअप करते हैं तो आपको साढ़े सात लाख से लेकर दस लाख तक का आपको बजट रखना पड़ेगा। देन आप देख रहे हैं कि हॉरिजॉन्टल बैंड Saw mill जो सेटअप करना है आपको बारह लाख से लेकर पंद्रह लाख तक के आपको बजट रखना पड़ेगा। अगर उससे ऊपर जाते हैं, जैसे कि आप वुड माइजर वगैरह अगर आप बिठाना चाहते हैं तो उसको वन सेवेंटी फाइव लाख से लेके एक करोड़ तक भी जा सकता है, पर इसके लिए अभी परमिशन नहीं है। मैंने इसी तरह आपको यहाँ मेंशन करके दिखा दिया। अगर आप यहाँ पे अगर इसको सेटअप करते हैं तो सेवेंटी फाइव टू वन करोड़ तक जाएंगी इसकी, और वो आपको डिपेंड भी करता है कि कितना प्रोडक्शन कैपेसिटी है। जैसा कि मैंने यहाँ नोट में मेंशन कर दिया है कि machinery cost and working capital also depend on the plant capacity. आपका कैपेसिटी जितना होगा प्लांट का उसके ऊपर भी कॉस्ट डिपेंड करेगा। अगर आप इलेक्ट्रिकल यूज़ करके अगर आप इसको अगर रन करना चाहते हैं इंडस्ट्री का तो आपको twenty two twenty five thousand आपको कंसिडर करना पड़ेगा कि महीना का आपको इलेक्ट्रिसिटी में आपको खर्च होगा। ऐसे आप देख रहे हैं कि मैंने एक डीजी सेट भी लिखा है कि आपको एक डीजी सेट भी आपको वहाँ पे यूज़ करने के लिए डालना पड़ेगा। अगर इनकेस अगर लाइन का सुविधा उपलब्ध नहीं है तो उस केस में आपको डीजी सेट यूज़ करना पड़ेगा मशीन को रन करने के लिए। देन हम लोग देखेंगे कि मेन पावर डिप्लॉयमेंट का कैसा है यहाँ पे स्ट्रक्चर। जैसे कि मेन पावर डिप्लॉयमेंट में हम लोग देखेंगे पहला जो है आपको स्किल लेबर दो चाहिए, जो कि आपका जो है आरा मशीन के पास में कंटिन्यूस एक लगा रहेगा। आपको दो स्किल लेबर चाहिए और दो सेमी स्किल लेबर चाहिए, देन वन अनस्किल लेबर चाहिए और एक मैनेजर चाहिए। आप देख रहे हैं यहाँ पर टोटल जो सैलरी है आपका फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ आपका एज ए एक्सपेंडिचर जाएगा।
और इलेक्ट्रिसिटी में आपका यहाँ पे सेपरेट है, प्लस डीजी सेट का जो भी आपका डीजल आपका यहाँ पे कंज्यूम होगा वो आपका अलग से है। तो ये सब जो है कॉस्ट आपको ध्यान में रखना है कि ये सबको कॉस्ट को आपको काउंट करना है और प्लस आपका जो बजट मैंने आपको वर्किंग कैपिटल बताया उसको भी काउंट करना है। तो ये सारे जो है आपको एक्सपेंडिचर लगेंगे। ये बिजनेस मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छा है, बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट में आप अच्छा अर्न कर सकते हैं, बशर्ते आपको जितने भी गाइडलाइन है स्टेट गवर्नमेंट के वो आपको फॉलो करने पड़ेंगे टाइम टू टाइम। फ्रेंड्स, अगर आप इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं प्लस आपके पास में ये सब डॉक्यूमेंट है, देन हम लोग देखेंगे कि आप आरा मशीन के लाइसेंस के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करेंगे। तो हम लोगों को इस पेज पे आ जाना है। मैं ये लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। आपको फाइनली आप देख लें, यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि application form to apply for new licence, registration to set up and operate a wood based industry. आपको यहाँ लग रहा होगा कि यहाँ मेंशन किया हुआ है वुड बेस्ड इंडस्ट्री। मैं आपको बता देता हूँ, स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे कैटेगरी ऑफ लाइसेंस एक मेंशन किया हुआ था। आप जैसा कि मैं आपको जस्ट दिखाऊंगा, आप देखें यहाँ पे नीचे जब मैं इसको स्क्रॉल डाउन करूँगा यहाँ पे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कैटेगरी ऑफ लाइसेंस मेंशन किया हुआ है, जिसमें आपको पहला जो है सौ मिल है, जिसमें आपको लिखा हुआ है कि मिनिमम नंबर ऑफ मशीनरी आपको लिखा हुआ है कि वन एच बी एस होना चाहिए और वन वी बी एस होना चाहिए। यहाँ पे क्या मेंशन किया हुआ है, एच बी एस क्या हुआ कि हॉरिजॉन्टल बैंड सो हुआ और वर्टिकल बैंड सो, या तो आप हॉरिजॉन्टल लगाइए या आपको वर्टिकल लगाना होगा, तभी आप सौ मिल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप देख रहे होंगे यहाँ बहुत सारे कैटेगरी ऑफ लाइसेंस मेंशन किया होगा। अगर आपको दूसरा इंडस्ट्री सेटअप करना है, जैसे एग्जांपल मैं विनिर मिल दिया, प्लाईवुड का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ओपन करना रहा, बहुत सारे यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं, तो आप उसी के हिसाब से आप यहाँ पढ़ लेंगे कि नंबर ऑफ मशीनरी कितने आपको रिक्वायरमेंट है, प्लस आपको यहाँ maximum number of machinery mention किया हुआ है। ये सब आप ध्यान में रखते हुए आप इसको अप्लाई करेंगे। तो यहाँ कुछ कुछ जो पॉइंट्स है आप इसको पढ़ लेंगे, रीड कर लेंगे बहुत अच्छे से। आपको इसमें एनुअल फी कितना लगेगा आपको लाइसेंस लेने में, आपको यहाँ मेंशन किया हुआ है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, जैसा कि यहाँ मेंशन किया हुआ है, अगर आप सौ मिल ओपन करना चाह रहे हैं और आपका जो सो है वो वर्टिकल बैंड टाइप रहा तो आपको एनुअल जो फ़ी है वो टू थाउजेंड लगेगा लाइसेंस के लिए। अगर पाँच साल के लिए लेना चाहते हैं तो आपको दस हज़ार रुपये आपको फ़ी पे करना पड़ेगा। देन आपको रिन्यूअल के टाइम में फिर अगेन फाइव ईयर्स के लिए लेंगे तो आपको उस समय जो भी फ़ी होगा पर ईयर के हिसाब से आपको पेड करना पड़ेगा। हम लोग इसको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करेंगे। जब स्क्रॉल डाउन करेंगे तो उसके बाद हम लोग नीचे देखेंगे कि एक यहाँ पे आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा टर्म कंडीशन, तो आप यहाँ पर टिक आउट कर लेंगे, देन जाके आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। चलिए कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा आपको एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन होके आ जाएगा। जिस तरह आप देख रहे हैं यहाँ पे पहला जो है आपको टाइटल मेंशन करना पड़ेगा, आप यहाँ से चूज़ कर लेंगे। फिर आपको नेम फिल करना पड़ेगा, फर्स्ट नेम या लास्ट नेम फिल करना पड़ेगा। फिर आपको अपना आधार नंबर यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। देन आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। फिर आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको एक रजिस्टर, आपको यहाँ पे एक ईमेल आईडी मेंशन करना पड़ेगा। फिर आप यहाँ पे अपना यूज़र आईडी आप चूज़ कर लेंगे। देन आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ मेंशन करना पड़ेगा। फिर आप यहाँ पासवर्ड आप चूज़ करेंगे, फिर आपको वही सेम पासवर्ड आपको कंफर्म पासवर्ड में मेंशन करना पड़ेगा। देन जाके आपको ये कैप्चा जो है आपको कैप्चा इसमें फिल करना पड़ेगा। फिर फाइनली आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। चलिए मैं इस फॉर्म को फिल कर लेता हूँ।
जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने इस फॉर्म को पूरा फिल कर लिया है। उसके बाद मैं रजिस्टर पे क्लिक करूंगा। चलिए रजिस्टर पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप रजिस्टर पे क्लिक कीजिएगा, आप देख रहे हैं कि आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। मैं इसमें लॉगिन कर लिया हूँ। देख रहे हैं आप यहाँ मेरा यूज़र नेम के थ्रू यहाँ पे हेलो लिख के आया हुआ है। प्लस आपको यहाँ ऑनलाइन सर्विस मेंशन किया हुआ है, स्टेटस मेंशन किया हुआ है। आप देखेंगे यहाँ पे कि आपको बहुत सारे जो न्यूज़ एंड अपडेट्स आपको यहाँ मेंशन किया होगा। आप सबको अगर लगता है कि पढ़ना चाहिए तो आप पढ़ सकते हैं यहाँ से। प्लस आपको यहाँ स्टेट लेवल जो कमेटी है Wood based industry के लिए, वहाँ पे उसके बिहाफ में बहुत सारे गाइडलाइन दिए हुए हैं, आप इसको भी अच्छा से पढ़ लेंगे। यहाँ पे आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करना है आरा मशीन के लाइसेंस के लिए, तो, तो उसके लिए आपको ऑनलाइन सर्विस पे क्लिक करना पड़ेगा। आप देख रहे हैं यहाँ ऑनलाइन सर्विस है, आपको यहाँ क्लिक करना पड़ेगा। चलिए क्लिक करते करेंगे, आप देखेंगे कि फर्स्ट में जो क्लिक किया हुआ है न्यू लाइसेंस, तो आपको न्यू लाइसेंस पे क्लिक करना पड़ेगा।
आप जैसे ही क्लिक हैं।
चलिए न्यू लाइसेंस पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप न्यू लाइसेंस पे क्लिक कीजिएगा, आपके पास में न्यू लाइसेंस का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होकर आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिल कर लेना है। तो चलिए इसको मैं फिल कर लेता हूँ पूरा। आप देख रहे हैं मैंने इस फॉर्म को पूरा फिल कर लिया है। उसके बाद क्या करना है, आपको सबमिट पे क्लिक करना है। चलिए सबमिट पे क्लिक करते हैं। जब आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तब आपके पास में इस प्रकार से आपके पास में अटैचमेंट का एक पेज ओपन होकर आ जाएगा। आपको यहाँ पे अटैचमेंट जितना है आपको सबको अपलोड करना पड़ेगा। आप देख रहे हैं जैसे मैंने आपको बताया था कि जो जो आपको डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है, ऑनर का अगर आपका लीज पे है तो उस ऑनर का एफिडेविट चाहिए, प्लस सेल डीड चाहिए अगर आपका खुद का लैंड है तो, खत, खसरा खतियान का कॉपी चाहिए। प्लस आप देख रहे हैं यहाँ पे की प्लान चाहिए, नो एनओसी चाहिए जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से मैंने बताया था। अगर आपका एरिया जो है इंडस्ट्रियल एरिया में आता है तो आपको सर्टिफिकेट चाहिए उस इंडस्ट्रियल एरिया से। प्लस आपका अगर नहीं आता तो आपको एक डिक्लेरेशन चाहिए कि आपका जो भी प्रपोज एरिया है वो आ, वो इंडस्ट्रियल एरिया में फॉल नहीं करता है। तो उसके बाद क्या करेंगे, जब ये अपलोड हो जाएगा डॉक्यूमेंट तो देन आप उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। आप जब सबमिट पे क्लिक कर देंगे तब आपको एक मेल आएगा, उस मेल में आपका एप्लीकेशन नंबर मेंशन रहेगा, प्लस आपका जो भी एप्लीकेशन है उसको आप प्रिंट निकाल लेंगे। उसमें आपको मेंशन किया रहेगा कि जो आप पाँच साल के लिए लाइसेंस ले रहे हैं उसके लिए आपको फ़ी जमा करना पड़ेगा टेन थाउजेंड रुपीज़। तो वो आपका डिमांड ड्राफ्ट होना चाहिए, डिमांड ड्राफ्ट के साथ में आपको सबमिट करना पड़ेगा। देन जाके वो फाइल जो है रेंजर फॉरेस्ट के पास जाएगा। रेंजर फॉरेस्ट जो है आपका साइट वेरिफिकेशन करेगा, जहाँ पर भी आप आरा मशीन सेटअप करने जा रहे हैं उस साइट का वेरिफिकेशन करके फिर वो अप्रूव करेगा। देन जाके वो फाइनली जो है डीएफओ के पास पहुंचेगा, डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर के पास में पहुंचेगा, तो वो आपका जो है फाइनली अप्रूव करेगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप ऑनलाइन जो है आवेदन कर सकते हैं अगर आपको 12 इंच का आरा मशीन ओपन करना है तो। और मैं आपको एक बात बता दूं कि 12 इंच का जो आरा मशीन है उसके लिए हर एक स्टेट गवर्नमेंट क्या कर रही है, अपने नए नए जो Website लॉन्च कर रही है। तो जब वो नया Website लॉन्च हो जाएगा तब ये जितना डाटा है सब उस पर शिफ्ट हो जाएगा। तो मैं आपको बता दूं अगर जिसको भी करना है तो जल्दी कर लें, क्योंकि फिर इसके बाद ये Website काम नहीं करने वाला है। उसके बाद जो न्यू Website जो लॉन्च होगा वो उस पर ही जितना काम होगा सब उसी पर होगा, ट्वेल्व इंच का आरा मशीन का लाइसेंस लेने के लिए। तो फ्रेंड्स अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन करें, मैं आपको वहाँ आंसर करूँगा। और आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।